Hello everyone, आप सुभी का फिल से स्वागत हैं, यह घटना चक्र जोग्रफी का डिसकसन है और आज का टॉपिक है विविद उद्ध्योग, तो चले स्टार्ट करते हैं देखें, सीमेंट उद्ध्योग भारत के सरवाधिक उन्नत उद्ध्योगों में से एक है भारत में पहली बार समुंद्री सीपीओ का उप्योग कर चेनई में 1904 में सिमेंट बनाने का प्रयास किया गया 1914 में इंडियन सिमेंट कमपनी के पुरवंदर सनियंत्र के अस्थाबना हुई, सिमेंट उद्ध्योग भार हरास वाला उद्ध्योग है जो मुख्यत चूना पथर पर निर्वर है, अतह या उद्ध्योग चूना पथर प्राप्ती वाले छेत्रों में अधिकांस विक्सित हुआ है सिमेंट उद्ध्योग में अन्य कच्चे माल के रूप में कोईला एम जिवसम का प्रयोग किया जाता है भारत में विंद्ध सैलो में सिमेंट निर्माड योग के चूना पथर उपलब्द है भारत में सिमेंट उद्ध्योग के परमुग जो केंद्र है याद रखेगा अंबाला, देरादू, चर्खिदादरी, वनमोर, डाल्मिया नगर, डल्ला, चूर्ग, चोपन, खटारी, जाजा, सिंद्री, पुरूलिया, चैवासा लोकेशन याद रखेगा बहुत जादा इंपोर्टेंट है भारत में सिमेंट उद्ध्योग मध पर्देश के परमुख जीलो जैसे सतना, कटनी, कैमोर, नीमच, मैर, जबलपूर, रतलाम, आदी में पाय जाता है बिहार में डाल्मिया नगर मुख रूप से सिमेंट के लिए परसीद है इसके अतरिक यहाँ चीनी कागज केमिकल आदी उद्ध्योग भी अस्थापी थे यह नगर बिहार राज के रोतास जीले में सो नदी के किनारे स्थित है डाल्मिया और धोगिक नगर की अस्थापना याद रखेगा रामकेश्न डाल्मिया ने की थी सिमेंट उद्ध्योग का विकास आंदर पर्देश के विजय वाड़ा, विजय नगरम एवं विशाखा पत्नम जीलो में किया गया है राजस्थान के सवाई माधोपूर, सिरोही, लखेरी, सिकर, आदी जीलो में सिमेंट उद्ध्योग का विकास किया गया है उत्तर परदेश में चुनार सिमेंट उद्योग के लिए परसिद है इसके अतरिक उत्तर परदेश में सिमेंट के अनकर खाने दादरी जो की गौतम बुधनगर में है चूर के सुनभद्र और डाला भी सुनभद्र में इस्तित है 20 वस्तर पर सिमेंट उत्पादन में भारत का स्थान चीन के बाद दुसरा है याद रखेगा इंडियन मिनरल सियर भूग 2019 के आकड़े कनुसार अगर बात करें तो 2019 में सिमेंट का भारत में उत्पादन 320 मिलियन टन रहा 20 वे के तीन अगरणी सिमेंट उत्पादक राष्ट कौन-कौन से हैं पहले अस्थान पचीन इसके बाद भारत और वियतनाम है 2018 में भारत के सिमेंट सन्यांतरों में सिमेंट की कुल संस्थापी जो चमता है 556.94 मिलियन टन और जबकि उत्पादन 337.32 मिलियन टन वारसिक है भारत में 1818 SP में कलकता जो की वर्तमान कलकता याद रखेगा 1818 SP में कलकता के निकट इस्तित फोर्ट गलाश्टर में भारत का पहला सूती वस्त्र करखाना शुरू किया गया प्रन्तु यह परियास सफल नहीं रहा 1854 SP में मुंबई में प्रतम सफल सूती वस्त्र के करखाने दबंबे SP निंग मिल्की अस्थापना कवाह जी नाना भाई डावर के द्वार की गई थी कवाह जी नाना भाई डावर याद रखेगा सूती वस्त्र उद्योग कच्चे माल के भार हरासी न होने के कारण यह उद्योग पूरे देश में फैला हुआ है भारत में सुति वस्त्र उद्योग के परमुक केंद्र याद रखेगा करखाना निर्मित सुत का अग्रणी उत्पादक है इसका परमुक कारण कताई मीलो की संख्या का अधिक होना कुल सरमिको की परचूर मात्रा सस्ती जल विधूत की उप्लाबता पंजाब राज में लुद्याना होजरी उद्योग के लिए परसीद है यह होजरी बुने हुए कपड़े और विभिन रेडिमेंट कपड़ों के लिए परसीद है भारत का परतम उवरक्ष सनयंत्र 1906 इस पी में रानी पेट तमिलाडू में याद रखेगा भारत में सारोजनिक छेत्र का प्रतम उरवरक्ष सनयंत्र 1951 में बिहार उवर्तमान में जहरखंड के सिंद्री में अस्थापित किया गया था इसके बाद नांगल पंजाब में उरवरक्ष सनयंत्र अस्थापित हुआ था फूलपूर यानि परियाग राज उत्तर परदेश में भारत का सहकारिता छेत्र में सबसे बड़ा उरवरक्ष करखाना इस्थित है 3 नवंबर 1967 को अस्थापित इफको की फूलपूर इकाई का सीला नियास दतकालिन परदान मंत्री इंद्रा गांधी के दवारा 1974 में किया गया फूलपूर इकाईया कलोल गुजरात में कांडला गुजरात आवला उत्तर परदेश और पारादी उडिसा में है भारत का सबसे बड़ा पेट्रूर रसायन कर खाना गुजरात जामनगर राज में अवस्तित है इसका तरिक हल्दिया पश्ची मंगाल पेट्रूर रसायन कर खाने के लिए परसीद है गुजरात में पेट्रूर रसायन का परमुख केंद्र जुआहर नगर यानी वड़ोद्रा में इस्तित है भारत में कूल हस्त सिल और हत करगा उद्योगों की जो संख्या है एक दस्मलो आठ साथ मिलियन लगभग में है याद रखेगा एक दस्मलो आठ साथ मिलियन वस्त्रमंत्राले के वार्सिक रिपोर्ट वाजा उननीस बीस के अनुसार अगर बात करें तो हस्त सिल उद्योग में 68.886 लाख विदूत घर में 44.18 लाख एवं हत करगा उद्योग में 35.2-3 लाख से अधिक वेक्तियों को रोजगार मिला हुआ है भारत में कुल हस्त सिल और हत करगा उद्योग में पश्ची मंगाल सबसे अधिक उसके बाद उतरपरदेश, उडिसा, आंध्रपरदेश और तमिलाडू का अस्थान है भारत में भारी इंजिनियरिंग उद्योग की सुरुवात 1958 में हैवी इंजिनियरिंग कॉर्परेशन लिमिटेड राची की अस्थापना से हुई डीजल लोकोमोटिव वरकस वरारसी में इस्तित है इसकी अस्थापना 1961 में भारती रेलवे के द्वारा की गई थी इसमें रेल डीजल इंजिन और उनके अनकलपूर्जे का जो है निर्मान किया जाता है इंडियन टेलिफोन इंड़स्ट्रीज की अस्थापना 1948 में की गई थी इसका कॉर्परेट मुख्याले याद रखिएगा कहां पर इस्तित है बंगलूरू में जबकि विनिर्मान इकाईया बंगलूरू के अतरिक नैनी, रायवरेली, मनकापूर जो की उतर परतेस में है और पालकड जो की केरल में है सिरी नगर, जमू और कास्मीर में इस्तित है भारत Electronics Limited जिसे B EL कहते हैं भारत Electronics Limited वर्ष 1994 में बंगलूरू में निगमित की गए भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेट की विनिर्माण इकाईया पंचकूला हरियाडा, कोट द्वार उत्राखंड, गाजियावाद उतरपरदेश, तलोजा एवं पूने महराश्ट, हैदराबाद एवं मचली पत्नम आंध्रपरदेश, बंगलूरु करनाटक, चेनई अस्थाफित है, प्यार लिमिटेड रखा विसाखा पत्तम के अलावा कोलकात्ता गोवा मुंबई तथा कोचीन भारत के परमुख जल या निर्माण के अंदर हैं ये सभी सारवजनिक छेत्र में हैं भारत में सभी परकार के छोटे एवं बड़े वानू का निर्माण होता है इस उद्योग से संबन्दित परमुख इकाईया है हिंदुस्तान मोटर यानि कुलकात्ता में जो है प्रीमियम अटो मोबाई लिमिटेड मुंबई असोक लिलेंड याद रखेगा असोक लिलेंड चेन्नाई टाटा इंजिनियरिंग कंपनी लिमिटेड जमसेदपूर महिंद्रा एंड महिं कंपनी लिमिटेड भूनेश्वर में इस्तित है भारत के महदुराई कोईमेटूर बंगलूरु अधोगिक परदेश में सिवकासी अधोगिक छेतर इस्तित है या एक बड़ा अधोगिक केंद्र है जो की तमिलाडु के विरधु नगर जीले में अवस्तित है या अतिस बा इसके कई छोटे और बड़े उद्योग अस्थापी थे यहां कुछ परमुख वाहन उत्पादन कंपनिया भी हैं तथा इसे देश के अटो मोबाईल हब के रूप में जाना जाता है देखे हिंदुस्तान मसीन टोल्स बंगलूरु इस्तित सारवजनिक छेतर का एक उक्रम ह इसके स्थाबना 1953 में स्वी सरकार के सयोग से की गई थी इनमें कूल नौव सनयंत्र हैं जिसमें परमुख सनयंत्र पिंजोर हरियाना में स्थित हैं फटिलाइजर कॉर्परेशन ओफ इंडिया लिमिटेड 1961 में निगमित कंपनी बनी और 1978 में इसका पुनर गठन हुआ इसक इसके स्थापना का मुल्क उदेज हैं एल एंजी आयात और देज में एल एंजी टर्मिनल की अस्थापना करना यह संजुक्त उदम उपकरम के रूप में गेल, ONGC और IOC तथा BPCL के द्वारा पोसित की जा रही है पेट्रोनेट LNG Limited अभी तक जो है दाहेज यानि गुजरात में 17.5 mm TPA चंता का यहां कोची यानि केरल में 5 mm TPA चंता का टर्मिनल लगा चुकी है तीसरा LNG टर्मिनल जो है गंगावरम बंदरगा आंध्रपरदेश में 5 mm TPA का लगाया जाना प्रस्तावी थे ड्रेजिंग याद रखेगा है ड्रेजिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया 1976 में अस्थापिस सामरिक दिरिष्टी से देश के पूर्वी तट पर विसाखा पत्नम यानि आंध्रपरदेश में इस्तित है इसके परमुक कारियों में बड़े एवं छोटे बंदरगाहों नौसेना मतस्य बंदरगाहों का निर्माण और अनसमुद्री संगठनों के लिए समुद्र में खुदाई का कार करना है भारत में नारवाह पहाण खान याद रखेगा भारत में नारवाह पहाण खान जारख सांगन्यू गाओं याद रखेगा मोन के सांगन्यू गाओं में नगाओं में सबसे अच्छे लकड़ी के वास्तुकार मिलते हैं गुहाटी के समीप अस्सा में इस्थित नलबाडी जीला कौनसा जीला नलबाडी जीला बास पराधारे पारंपरिक वस्तु के निर्माण के ल पर्षाहित करने के लिए बनाए गए हैं उतर परदेश देश में कांच उद्द्योग में परमुक अस्थान है और देश के कांच केंद्रों में बहजोई, नैनी, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, मेरट, लकनौव, मखनपूर, हीरनपूर, वराणसी, सासनी, आदिमोख हैं फिरोजाबाद कांच की चूडिया बनाने के लिए विश्व विख्यात है इस प्रदारीत पहला प्रशन पूछा गया भारत के निमलिखित नगरों में से किसमे देश का प्रथम क्रित्रिम रवर सनियंत्र लगाया गया है याद रखेगा पानी पत इसका सही जवाब होगा देश का प्रथम क्रित्रिम रवर सनियंत्र पानी पत हरियाना में लगाया गया है इसके अस्थापना इंडियन सिंथेटिक रवर प्राइवेट लिमिटेट के द्वारा की गई है और सेकेंड प्रशने सुची वन सुची टू के साथ यानि केंद्र और उद्धियोग के और चन्ना पटना जो है इसका किस उद्धियोग से संबंध है तो चन्ना पटना है रेसम उद्धियोग के लिए और भदो ही कालीन के लिए विख्यात है तो इसका सही जवाब होगा B option दुबारा से रिवीजन कर लेते हैं काखी नाराज जूट उद्धियोग से विर्धू लगर सुतिवस्त्र चन्ना पटना रेसम भदो ही कालीन के लिए विख्यात है ठीक है द्यार रखेगा प्रस्मे संख्या 3 है सुची 1 सुची 2 के साथ आपको क्या करना है उतर का मिलान करना है तो चलिए मिलान करते हैं बताए इसका सही जवाब क्या होगा देगे भारी अलमिनियम का जो संबंध है किस राज से है यानि किस सहर से है तो रेनुकूट अलमिनियम और उर्वरक का सिंद्री से सही जो अप्शन होगा ए अप्शन दुबारा से यहां पे रिविजन कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए भारी इंजिनेरिंग उद्यो राची मसीन ऑजार पिंजोर अलमिनियम रेनुकूट उर्वरक सिंद्री प्रेशन संख्या फोर नेमने लिखित कतनों पर विचार की जिए पहला है पेट्रो नेट एल एन जी लिमिटेट मंगलोर में एक और एल एन जी टर्मिनल लगा रहा है दुसरा ड्रेजिंग इसका सही जवाब क्या होगा आँ बताइए तो देखिए इसका सही जवाब होगा दूसरा और तीसरा कथन सत्य है यानि सी अप्शन पहला कथन सत्य नहीं है पेट्रो नेट एल एल एन जी लिमिटेड अभी तक दाहेज यानि गुजरात में 17.5 mm टीपीए छंता कोची यान किरल में 5 mm टीपीए छंता का टर्मिनल लगा चुकी है तिसरा एल एलेंजी टर्मिनल याद रखेएगा गंगा वरम आंधरपर्देश में लगाया जाना प्रस्तावी थे ड्रेजिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया सामरिक दिरिष्टी से पूर्वी टटपर विसाखा पत् आइप सुची वन सुची टू के साथ आपको मिलान करना है तो चले मिलान करते हैं तो कि एक तरफ हस्त लेंड का एक जीला है मोन के सांगनियू गाओं मेन गाओं में सबसे अच्छे लकडी के जो वास्तुकार हैं मिलते हैं गोहाटी के समीप अस्वम इस्तित नलबाडी जीला बासपराधारित पारंपरिक वस्तु के निर्मान के लिए विख्यात है और पासी घाट अरुणाचल परदेश में सियांग यानि अरुणाचल परदेश में ब्रंपूत्र नदी का स्थानिय नाम है इसके दाय किनारे परिस्तित है तूरा ब्रंपूत्र नदी के निचले मैदानी भाग के पीछे मेगाले मेश्तित पहाडी भोद्रिस वाला जीला है प्रफेशन संख्या 6 है इ वायोडिजल्स सन्यंत्र से हैं और डुंडीगल डुंडीगल का जो समींद्र है बताई किससे हैं धुंडीगल का समींद्रीन भारतिय वायूशेना अकादमी मढगाओं का जो संबंध है मढगाओं का असकाईवस मेट्रो रेल परिक्षण यात्रा से है और भद्राच चलम का जो संबंध है ITC कागर बोर्ड एकाई से इसका सही जो option होगा, B option ठीक है, याद रखिएगा काकी नाडा आंद्र परदेश याद रखिएगा काकी नाडा आंद्र परदेश में है और ये किसके लिए परसीद है बायो डीजल सन्यांतर के लिए ठीक है, और डुंडिगल ये हैदराबाद में है, और ये किसके लिए परसीद है, तो भारती वायू सेना अकादमी भारती वायु सेना का परिक्षण संस्थान है और मंड गाओ जो की गोवा में और किसके लिए परसीद है तो असकाई वस मेट्रो रेल परिक्षण यात्रा बी राजारान के परिक्षण में किया गया इसके बाद भद्रा चलम ततकालिन आंद्र परदेश वर्तमान तिलांगना ITC कागज वोड इकाई जो है इसके लिए परसीद है सेवेन नमबर है एक तरफ केंद्र दूसरे तरफ जबाब क्या होगा आपको बताना है देखिए आउला आउला जो है इसका संबंद उर्वरक से है मोदी नगर का जो संबंद है किससे है मोदी नगर इसका संबंद रवर से है बारा बंकी बताए बारा बंकी का संबंद तो याद रखिएगा बारा बंकी पॉलिफाइवर और कानपूर का विसफोटक तो सई जो अप्सन होगा सी अप्सन दुबारा से रिवीजन कर लेते हैं आउला उरवरक मोदी नगर रवर बारा बाकी पॉली फाइबर के लिए और कानपूर विसफोटक पदार्थों के लिए जाना जाता है एक नमबर है निमलिकित उद्धियोगो में से भारत में प्राचीन उद्धियोग है सुति वस्त्र नाइट नमबर है तमिलाडू में सरवाधिक सुति वस्त्र के कर खाने कहां पाए जाते हैं याद रखेगा इसका सई जवाब क्या होगा सई जवाब है कोईमबटूर बी ओप्शन इज राइट ओप्शन इसके ब तमिलाडू में लगवग 919 सुति वस्त्र मिले है जो तमिलाडू के कुल मिलो का 40% है भारत में सरवाधिक सुति वस्त्र के कर खाने तमिलाडू में है उसके बाद महराष्ट यों आंध्र परदेश में है प्रशन संख्या 10 है सई जोड़े बनाईए तो देखे जरी के बट बताईए किस से समंदित रखता है जरी के बटूए कहां बनाय जाते हैं इसका सही जवाब क्या होगा तो याद रखेगा भोपाल में भोपाल भैरावगड के प्रिंट भैरावगड के प्रिंट का समंद उज्जैन से है और बाग की हस्त सिल्फ यानि हैंडी क्राप्ट का जो संबंध है वह धार से और चंदेरी की साडिया जो चंदेरी की जो साडिया होती है इसका समध्ध असोख नगर से है यानि ए अप्सफन इस राइट अप्सन देखे जरी के बटूए जो है भुपाल में बनाए जाते हैं वहरोगर के प्रिंट का समध्ध उजैन से है बाग की हस्त सिल्व यह हैंडी क्राप का संबंध धार से है चंदेरी की साडिया असोक नगर 11 नमबर है निमलिखित में से कौन सा जोड़ी या जोड़ा या पियर सुमेलित है कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है आपको बताना है तो देखिए इसका सही जबाब होगा B अप्सन मसूरिया साड़ी जो है कोटा में दिया गया है तो बिल्कुल सही है मसूरिया जो साड़ी है इसका समंध कोटा जिले से है और सभी युग में सुमेलित नहीं है बारा नमबर है निमलिखित युगमों में से कौन सा सुमेलित नहीं है निमलिखित युगमों में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो देखे इसका सही जवाब होगा C अप्सन भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड का समंध नोडा से दिया गया जो कि सही सुमेलित नहीं है द्या बंगलूरु कैत्रिक नैनी रायवरेली मनकापूर जो की उतर परदेस में पालकर केरल में सिरी नगर जो की जंगो कास्मीर में इस्तित है। टक चेनाई तमिलाडव में अस्थापित है मतुरा में तेल सोधन कार इन्दियन आल कॉरपरेशन लिमिटेट की रिफाइनरी से किया जा रहा है तेरा नमबर है जिसके लिए चुनार परसीध है किसके लिए चुनार परसीध है वह है सिमेंट उद्द्योग चुनार सिमेंट उद्द्योग के लिए परसीद है में सिमेंट का सरवाधिक उत्पादक था नेमलिखेत में से भारत का कोवन सा राज 2018 में सिमेंट का सरवाधिक उत्पादक था सही जवावे राजस्थान इंडियन मिनरल सियर बोग 2019 के अगरिम आकड़े कनुसार अगर बात करें तो 2018, 2019 में राजस्था ने सरवाधिक यानि 51.31 million ton सिमेंट का उत्पादन किया 16 नंबर है नेमिले में से कौन सिमेंट का मोखे संगठक है नेमिले में से कौन सिमेंट का मोखे संगठक है इसका सई जवाब होगा चूना पथर चूना पथर सिमेंट के लिए मुख संगठक है यानि महत्तपूर्ण है याद रखेगा प्रवाशन संख्या 17 है अच्छा देखे इसके बारे में एक दो पॉइंट डिसकस कर लेते हैं इसका सही जवाब होगा सीमेंट बी अप्शन सीमेंट उद्योग चूना पथर को मुख्यता कच्चा माल के रूप में उप्योग करता है सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के तोर पर चूना पथर लगभग 45% परियोग होता है बिहार में डालमिया नगर किसके लिए परसीद है प्रशन संख्या 18 निम्नांकित में से कौन सा नगर किटनासक उद्योग के लिए परसीद है तो भोपाल प्रशन संख्या 20 सूची 1, सूची 2 के साथ आपको मिलान करना है तो चली मिलान करते है एक तरफ अस्थान दुसरे तरफ उद्योग का नाम दिया गया है तो देखिए विसाखा पत्नम से संबंदी जो उद्योग है वो है अब का पोत निर्माड विसाखा पत्नम पोत निर्माड यानि याद रखेगा विसाखा पत्नम पोत निर्माड मूरी का जो संबंद है मूरी ऐल्मिनियम मोरी, एल्मिनियम गुडगाव यानि गुरुगराम का जो संबंध है वो है मोटर गारिया और पनकी का संबंध उर्वरक से है यानि B option बिल्कुल सही option है ठीक है इसके बारे में दुबारा से रिवीजन कर लेते हैं देखें विसाखा पत्नम का जो संबंध है विसाखा पत्नम में जो उद्योग है पोत नीनमाड है मूरी, एल्मिनियम गुडगाव या गुरुगराम जो है यहाँ पे मोटर गारिया उद्योग है पनकी उर्वरा एक किस नंबर है निमिलखित में से कौन सा साही सुमेलित नहीं है निमिलखित में से कौन साही सुमेलित नहीं है एक तरफ उद्योग का नाम दूसरे तरफ केंद्र का नाम दिया गया है तो देखिए इसमें जो C अफसन है चीनी का समन सिल्वासा से दिया गया जो कि साही सुमेलित नहीं है प्रश्णगत विकल्पों में चीनी उद्योग का केंद सिल्वासा नहीं है बलकि या जो है सही सुमेलित नहीं है तो सिल्वासा जो है चीनी उद्योग के लिए प्रसिद नहीं है भारत में रबर उद्योग इस्थित है कहाँ पर पंजी में याद रखेगा A option रबर उद्योग उप्युक्त और धाविक छेतरों में से पंजी में अवस्थित है case number है निमलकित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है तो D option को देखिए जरा D option में दिया गया पीपरी का समद्ध किटनासक दवाएं से है यानि किटनासक दवाएं पीपरी का समद्ध किटनासक दवाएं से नहीं है यानि एक सुमेलित नहीं है तो देखिए रावा गुन्णव यानि वर्तमान तिलांगना में यहाँ पे जो उद्योग है उर्वरक है चीतर अंजन जो की पश्रिम बंगाल में लोकोमोटिव और गोर्वा 36 गड़ में यहाँ उद्योग एलमिनियम की है और पीपरी उतर परदेश में यहाँ पे जो उद्योग है जल विदूत है 24 नमर भारत का प्रतम उर्वरक सनियंत्र कहां लगा था भारत का प्रतम उर्वरक सनियंत्र कहां लगा था तो याद रखिएगा इंपोर्टेंट है देखे भारत में सारवजनिक छेतर का प्रतम उर्वरक सनियंत्र 1951 में बिहार यानि वर्तमान में जारखंड के सिंद्री में अस्थापित किया गया था कहा पर सिंद्री में वर्तमान जारखंड में इसके बाद नांगल पंजाब उर्वरक सन्यंत्र अस्थापित हुआ था भारत का प्रथम उर्वरक सन्यंत 1926 पी में रानी पेट तमिलाडू में लगाया गया था 25 नमबर है नेमलिखित में से कौन साई सुमेलित नहीं है नेमलिखित में से कौन साई सुमेलित नहीं है कौन सुमेलित नहीं है तो देखिए सिंदरी का समन्द तामबा से दिया गया है जाखंड राज में अवस्तित सिंदरी अपने उरवरक करखानों के लिए जाना जाता है 26 नमबर सहकारिता छेत्र में भारत का सबसे बड़ा उरवरक करखाना इस्तित है 27 नमबर सहकारिता छेत्र में भारत का सबसे बड़ा उरवरक करखाना इस्तित है फूलपूर उत्तर परदेश में 27 नमबर है सुची 1 सुची 2 के साथ आपको मिलान करना है देखे वरज राज नगर वरज राज नगर जो की उडिसा में है इसका समंध किस उद्योग से है तो कागज से ध्यार रखेगा कागज कैमूर कैमूर जो है मद परदेश में है यहाँ पर जो उद्योग है कैमूर में वह है आपका सीमेंट उद्योग ठीक है, सीमेंट इसके बाद हल्दिया हल्दिया पश्चिम मंगाल में है और यहाँ पर जो उद्योग है पेट्रूरसायन का है पेट्रूरसायन और फूलपूर फूलपूर जो है, यह उत्तर परदेश में है और यहाँ पर जो उद्योग है परसीद है कैमूर मद्व परदेश में सिमेंट उद्दियों के लिए हल्द या पश्यम मंगाल में पेट्रो रसायन के लिए और फूलपूर उत्तर परदेश में उरुवरक के लिए परसीद है प्रस्ण संख्य 28 है भारत का सबसे बड़ा पेट्रू रसायन कर खाना किस राज में इस्तित है भारत का सबसे बड़ा पेट्रू रसायन कर खाना किस राज में इस्तित है इसका सही जवाब क्या होगा इसका सही जवाब है गुजरात में अप्षन आपका बिल्कुल सई उप्षन है भारत का सबसे बड़ा पेट्रो रसायन का खाना गुजरात राज में अवस्तित है 29 नमबर पेट्रो रसायन के उत्पादन का सबसे बड़ा केंदर कहां पर इस्तित है तो जामनगर देश में पेट्रूर रसायन के उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र जामनगर गुजरात में इस्तित है थर्टी नमबर Steel Authority of India की अस्थापना किस वर्स हुआ Steel Authority of India की अस्थापना याद रखेगा देखे राउर केला उडिसा भिलाई च्छतिसगर और दुर्गापूर पस्षी मंगाल ये सवी सारवजनिक छेत्र के सन्यंत्र हिंदुस्तान Steel Limited के अधिकार में थे 24 जनवर 1973 को इन सन्यंत्रों के प्रवंदन के लिए Steel Authority of India Limited की अस्थापना की गई 31 निमलखित में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है निमलखित में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है तो देखे अमलाई का समन्द 36 गड़ से दिया गया है जो की साई सुमेलित नहीं है देखे जो अमलाई कागट उद्द्योग अस्थल है मदपरदेश में है बल्ल सा राज है वह राज जिसमें सरवाधिक कागज मिले इस्तित है वह राज है उत्तर परदेश देखे प्रस्नगत राजियों में उत्तर परदेश में एक सो पंदर कागज की मिलों की संख्या है जो कि अनक्य अपेक्छा अधिक है जबकि देश में गुजरात में सरवाधिक ध्यान रखिएगा प्रश्न संक्यार 33 है कथन एक कह रहे कि अहमादाबाद भारत में सुती वस्त रुद्दियों का सबसे बड़ा केंद्र है कारण आर अहमादाबाद भारत के पर्मु का पास उत्पादन छेत्र में स्तित है इसलिए इसे कच्छा माल की कोई समस्या नहीं है इसमें जो सही है देखे एक गलत है किन्तु आर सही है भारत में सुती वस्त रुद्दियों का सबसे बड़ा केंद्र मुंबई यानि महराश्ट है उसके बाद अहमादाबाद का स्थान आता है अहमादाबाद का भारत के पर्मु का पास उत्पादन छेत्र में इस्तित होन इस राज में काली कापास मिर्दा किस्मिकी मिट्टी की परधानता है जो कि इसका कारण नहीं है कुसल स्रमिक परचूर मात्रा में उपलब्ध है बिलकुल सही तो B आप्शन आपका सही आप्शन है तमिलाडू भारत में करखाना निर्मित सूत का अग्रणी उत्पादक है इसका पर्मुख कारण कताई मीलों की संख्या का अधिकोना, कुशल स्रमिकों की परचुर मात्रा, सस्ती जल्विदूत की उपलब्ता आदी है तमिलाडू काली कपास की मिर्दा का पर्मुख छेत्र नहीं है 35. कथन A. यदपी भारत के कुछी भागों में कपास उत्पादित की जाती है प्रंतु सुती वस्त्र उद्योग पूरे देश में फैला हुआ है कथन R. कच्चा माल वस्त्र बनाने की परकिरिया में अपना भार नहीं खोता कथन सही है कारण भी सही है ये अप्शन सही अप्शन है भारत में कपास का उत्पादन मुख रुप से काली मिटी वाले छेतरों में होता है परमुख कपास उत्पादक राजियों में गुजरात, महराष्ट, आंद्रपरदेश, मदपरदेश, करनाटक आदी है इस तरह देश के कुछी भागों में कपास उत्पादित की जाती है प्रन्तु कच्चे माल के भार हरासी न होने के कारण ये उत्द्योग पुरे देश में फैला हुआ है मुंबई, अमधाबाद, कानपूर, कौयंबट्टूर, आदी, सूती वस्त्र उद्योग के परमूख के अंद्र है 36 है 1818 isp में पहला सूती वंस्त्र करखाना निम्न छेत्र में सुरु हुआ 1818 SP में पहला सूती वस्त्र करखाना निम्न छेत्र में शुरू हुआ किस छेत्र में शुरू हुआ तो पस्षिम मंगाल में फोर्ट गलास्टर में यानि ए अप्सन बिल्कुल सही है 1818 SP में कलकता यानि वर्थमान कोलकता के निकट इस्तित फोर्ट गलाश्टर में भारत का पाला सुती वस्तर कर खाना शुरू किया गया प्रन्तु या प्रयास सफल नहीं हो सका 37 है भारत में प्रथम का पास मिल की अस्थापना की सहर में हुई भारत में प्रथम का पास मिल की अस्थापना की सहर में हुई तो कलकत्ता इसका सही जवाब होगा D option और 38 में सुची 1, सुची 2 के साथ आपको मिलान करना है तो देखे रेसम वस्त्रे जो रेसम वस्त्र उद्योग है बताइए इसका केंद्रे कौन सा है तो सही जवाब है मैसूर करना टक पेट्रो रसायन पेट्रो रसायन का समद्ध जुआहर नगर बडोद्रा गुजरात में यानि आपका सही जवाब होगा जुआहर नगर उर्वरक का उर्वरक का जो समद्ध है तलचर अंगूल उडिसा याद रखेगा तो तलचर इसके बाद आउसदी निर्माण रिसी केस यानि सही आप्शन बी आप्शन है देखिए जो रेशम वस्त्र है रेशम वस्त्र का समद्ध मैसूर करनाटक से पेट्रो रसायन का जुआहर नगर बडोद्रा गुजरात में उरवरा का तलचर अंगूल उडिसा ओसदी निर्माण का रिसी केस उत्राखंड प्रशन संख्या 39 सुचीवन सुचीटू के साथ आपको मिलान करना है Steel Authority of India Limited का जो संबंध है वह है आपका दिली से हिंदुस्तान जिंक Limited हिंदुस्तान जिंक Limited का संबंध किसे है उदैपूर और Heavy Engineering Corporation Limited का जो संबंध है वह है आपका राची इसके बाद Instrumentation Limited का जो संबंध है कोटा यानि सही जो अप्शन होगा C option is right option Steel Authority of India Limited का संबंध दिली से हिंदुस्तान जिंक Limited का उदैपूर Heavy Engineering Corporation Limited का राची और Instrumentation Limited का कोटा चारिस नमर है नेवलखित में से कोवान सायूग में सुमेलित नहीं है देखिए जो नागपटिनम है नागपटिनम का समंध आंधर परदेश से दिया गया जो किसाई सुमेलित नहीं है कोयाली गुजरात में जो कोयाली अस्थल है किस राच से समंधित है तो गुजरात नागपटिनम तमिलाडू नुमालीगर अस्थम और मनाली तमिलाडू नागपटिनम तमिलाडू में अवस्तित है आंधर परदेश में नहीं मनाली तमिलाडू के तिरिवल लूर जिले में अवस्तित एक और होगी कस्वा है 41 निमलकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो देखिए इसका सही जवाब होगा C option धर्मापूरी धर्मापूरी का समंध उडिसा से दिया गया है धर्मापूरी तमिलाडू में अवस्तित है नकी उडिसा में तो याद रखिएगा 42 है सुची 1 सुची 2 के साथ आपको मिलान करना एक तरफ और होगी एकाई या दूसरे तरफ केंद्र का नाम दिया गया है तो चलिए मिलान करते हैं इसका सई जवाब क्या होगा आप बताइए देखे एटलस साइकिल कंपनी लिमिटेड इसका जो केंद्र है कहाँ पर है सोनी पत हरियाना भारत अर्थ मुवर्स लिमिटेड इसका जो संबंद है देखे हम लोगों ने अल्रेडी इसके बारे में डिसकस कर लिया है तो बंगलो इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर इस इसका संबंद है कलोल और नेशनल एल्मिनियम कंपनी लिमिटेड का संबंद भूनेश्वर इसका सही जवाब होगा D option रिवीजन कर लेते हैं एटलस साइकिल कंपनी लिमिटेड सोनी पत हरियाना भारत अर्थ मुवर्स लिमिटेड बंगलो और बंगलूरू इंडियन फार और दूसरी तरफ यानि सुची टू में कारे छेतर दिया गया है तो चलिए मिलान कीजिए और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा तो देखिए इसका सही जो जवाब होगा B.S. Rao B.S. Rao का समंद कुकुट पालन से है B.S. Rao कुकुट पालन याद रखिएगा इसके बाद C.K. प्रहलाद का समंद प्रवंधन विज्ञान से है किसे है प्रवंधन विज्ञान से और जौन कुरियन का जो सम्बंध है किसे मत्त से उद्योग अर्थ विवस था इसके बाद कीरण कारिक का समंद सुचना प्रधाग की और प्रक्रिया समागरी यानि सोफ्ट्वेयर यानि सही जवाब होगा किसे सोफ्ट्वेयर तो इसका जो सही होगा option D सही option है देखे बीवी राव का समंद कुकुट पालन से सीके परलाद का प्रमंधन विज्ञान से जौन कुरियन का मत्त सुद्योग अर्थ विवस था कीरण कारिक सुचना प्रधागी की और प्रक्रिया समागरी सोफ्ट्वेयर पैतालिस में सुची वन सुची टू उट्व के साथ आपको मिलान करना है एक तरफ व्यक्ति का नाम दूसरे तरफ संगठन का नाम दिया गया है तो चलिए मिलान करते हैं डाक्टर नलीन सिंगल, डाक्टर, देखे, इसमें जो आपको मिलान करना है, देखे, वैसे इसका साइज जो जवाब होगा, बी अप्शन होगा, ठीक है, तो पहले मिलान कर लेते हैं, बी अप्शन, बी आर एस नटराजन, बी एस आर नटराजन का जो संबंध है, किसे भारत Earth Movers Limited से है, इसके बाल, एके पूरी का संबंध जो है, भारतिये Heavy Electricals Limited से है, और वी तुलसिदास का संबंध Air India से है, ठीक है, और जगदीश खटर का संबंध मारूती उद्योग Limited से है, यानि बी अप्शन, सही अप्शन है, प्रश निकाल में वेक्तिगत, कह सकते जो वेक् का नुसास सही था, किन्तु वर्तमान में कुछ बदला हुए है, डाक्टर नलीन सिंगल, नलीन सिंगल, इनका जो संगठन है, किस संगठन से जुड़े हुए है, तो भारत Heavy Electricals Limited है, इसके बाल, आर्सी भार्गव का समन्ध मारूती उद्योग Limited से है, एम वी राजसेखर का समन्ध, भारत Earth Movers Limited से है, और राजी वनसल का समन्ध, एर इंडिया से है, 46 है, सुची 1, सुची 2 के साथ, आपको मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं, देखे, इसमें जो दिया गया है, उच अधिकारी और संस्था का समन्ध, तो चलिए, मिलान करते हैं, CPZN, CPZN का जो जो आपका एम, स्री, एस रामादोराई, एस रामादोराई का जो समन्ध है, किस से है, तो TCS, TCS, क्या दखे है, TCS, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है, सुनिल अरोडा, सुनिल अरोडा का जो समन्ध है, किस से है, सुनिल अरोडा का समन्ध है, इंडियान एर ल तो इसका सही जो option होगा होगा C option दुबारा से वैसे revision कर लेंगे ठीक है प्राशने काल में वैक्ति और संगठन के जो सूची का मिलान है विकल्ब C उसके अनुसार सही था किन्तो वर्तमान में कुछ बदलाव हुआ है और रिसाद जो प्रेम जी है रिसाद प्रेम जी इनका समण वीप्रो टेक्नोलोजिस से है 47 में सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है तो चलिए मिलान करते हैं दखे जो कह सकते हैं कि प्रशने काल के दोरान जो पुछा गया था उसके अनुसार विकल्प ए बिल्कुल सही ऑप्सन होगा यानि अमरिता पट्रेल का जो संबंद है राष्टिय देरी विकास बोर से है अनु आगा का संबंद थर्मेक्स लिमिटेट से है मलिका स्री निवासन का संबंद ट्रेक्टर एंड फार्म एकुप्मेंट लिमिटेट से है और आपका प्रिया पॉल जो है इनका संबंद किसे है पार्क होटल्स यानि जो बर्तमान में है कुछ डेटा है चेंज हो गई है तो इसके नुसार देख लेते हैं बर्तमान डेटा के नुसार वर्षा जोशी का समंद राष्टिय देरी विकास वोड से मेहर पुदुम जी का समंद थरमेक्स लिमिटेट से मलिका स्रीनिवासन का ट्रेक्टर एंड फार्म एकुप्मेंड लिमिटेट से और प्रिया पॉल का समंद पार्क खोटल से है आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 48 है पंजाब में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए परसीद है तो आपको मालूम है पंजाब का वह कौन सा स्थान है जो होजरी उद्योग के लिए परसीद है सही जबाब लुदियाना ठीक है और लुदियाना को पंजाब की ओधोगिक रधानी भी कहा जाता है 49 ने भारत में नेमलिकित उद्ध्योगों में से कौन सा एक पानी का सबसे बड़ा उभोगता है वह कौन सा उद्ध्योग है जो पानी का सबसे बड़ा उद्ध्योग है वह है ताप सक्ति उद्योग याद रखेगा उद्योग छेतर के कुल जल उप्योग का 88% हिस्सा ताप सक्ति के द्वारा उभोग किया जाता है और इस द्रिष्टी में विकल्प में दिये गए उद्योगो कहीं सा अभियांत्रीकी में 5.05% कागज ये लुगदी में 2.26% और वस्त रुद्योग में 2.07% है प्रशने संक्या 50 50 में सुची 1 सुची 2 के साथ आपको मिलान करना है कागज का जो संबंध है याद रखेगा टीटा गड से है और सीमेंट का जो सिमेंट उद्योगे इसका संबंध किस अस्थान से तो लखेरी इसके बाद लोह और इसपात का जो संबंध है विलाई याद कागज का संबंध टीटा गड से है सिमेंट का लखेरी लोहा और इसपात का विलाई खनी तेल सोधन साला का संबंध अंबाला मुकुल से प्रशने संक्या 51 है 51 में एक तरफ उद्योग का नाम दूसरे तरफ केंद्र का नाम दिया गया है तो मिलान कीजिए अलमीनियम का किससे है तो याद रखिएगा जेके नगर तामबा का संबंध मलाजखंड पूरा रट्टा मार जाना है यहाँ से प्रशने पूछे जाएंगे जस्ता का संबंध है यहाद रखेगा टूडू ठीक है और जूट का जूट का भाड पाड़ा यानि इसका जो सही विकल्व और जूट भाट पड़ा 52 है एक तरफ उद्योग दुसरे तरफ अवस्थिती का जो है दिया गया है लोकेशन दिया गया है उद्योग कौन सा उद्योग कहाँ पर अवस्थित है तो जैसे उर्वरक जो उर्वरक की अवस्थिती है कहाँ पर है सिरी गंगा चुब आपको मालू है काच का जो बीकलफ होगा ए यानी उर्वरक जो है उद्योग का ख़ाँ बड़ते है प्रश्न संकेया 53 है एक तरफ अस्थान का नाम द्श्रे तरफ उद्धियोग का नाम दिया गया तो चले मिलान करते हैं देखे इसका जो सही मिलान होगा D option ठीक है बंगलूरू वायुवान उद्धियों के लिए विख्यात है कोरवा एलुमूनियम के लिए जमसेदपूर लोहा इसपाथ के लिए मलाजखंट तामबा के लिए 54 में सुची बन सुची टू के साथ आपको मिलान करना है तो देखे का काकी नाडा का जो संबंध है जूट उद्धियोग से है विरुधुनगर का जो संबंध है सुति वस्त्र से है चनापटना का जो संबंध है रेसम से है और भदोही का कारपेट यानि कालिन से है तो इसका सई option C option दुबारा से रिविजन कर लेते हैं काकी नाडा जूट से सं विरुदू नगर, सुति वस्त्र, उद्योग, चनापटना, रेसम और भदोही कारपेट। 55 है भारत के निमलखित नगरों पर विचार की दिये तो क्या विचार करना है आपको विचार करना है कि उप्यूक्त में से कोवन से पारंप्रिक साड़ी वस्त्र उत्पादन के दूसरा यानि चन्देरी और काची पूरम, तमिलाडों में इस्तित काची पूरम तथा मध पर्देश के असोक नगर जीले में इस्तित चन्देरी पारंप्रिक साड़ी वस्त्र उत्पादन के लिए विख्यात है, 56 है निमलखित में से किन को भगावलिक सुचना यानि जि पर्दान की गई है, तो याद रखेगा पहला और तीसरा, पहला और तीसरा यानि वनार्सी जरी और साड़िया और तिरुपती लड़ू को जो है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन का दरजा पर्दान किया गया है, उप्यूक्त विकल्पों में वनार्सी जरी और साड़िया तथा तिरुपति लड़ू को जो है भगावलिक सुचना यानि GI की स्थिती परदान की गई है भगावलिक सुचना इस्थिती का पर्तिक जो है जो GI है स्थिती का एक पर्तिक चीन है जो किसी BCS भगावलिक अस्थानों से संबंदित निशित उत्पादों को परदान किया जात तो छोटा नागपूर छेत्र का समद सीवकासी से दिया गया जो की साही सुमेलित नहीं है सीवकासी और धोगिक छेत्र छोटा नागपूर और धोगिक छेत्र में नहीं बलकि बंगलूरू तमिलाडू और धोगिक छेत्र में आता है 58 है भारत के निमलिकित और रोगिक परदेशों में से किस में सिवकासी केंदर इस्तित है तो आपको मालू है मदुराई कोईमटूर बंगलूरू परदेश भारत के मदुराई कोईमटूर बंगलूरू और रोगिक परदेश में सिवकासी केंदर इस्तित है यह एक बड़ा औरोगी केंद्र है जो की तमिलाडू के विरुधू नगर जिले में इस्तित है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट और 59 है मद पर्देश में पितमपूर को किसके लिए जाना जाता है मद पर्देश में पितमपूर को अटो मुवाइल के लिए जाना जाता है पितम के एटो मुवाइल हब के रूप में भी जाना जाता है सिक्ष्टी है जे-एस-ए-म-डी-सी द्वारा अस्थापित गिरनाइट पॉलिस्इंग उद्योग अवस्तित है तुपू दाना राची जारकंड राजखनिज विकास नीगम के दवारा स्थापित गिर नायट Policy उद्द्योग तुपुदाना राची में श्तित है विशरामपूर गरफाइट पूरजिक्ट प्लामु में श्तित है 61 है नेपा नगर का समन्द किस उद्योग से है याद रखेगा नेपा नगर का समन्द किस उद्योग से है तो अखवारी कागश से या मधपरदेश के बुरहानपूर जीले में है 1947 में एक नीजी उदमी के द्वारा स्थापित किया गया था इसका प्रवंदन वर्स 1949 में मधपर्दे सरकार के द्वारा अपने अंतरगत ले लिया गया था 1969 में यह केंद्रिय सरकारी कंपनी बनी यह देश का प्रथम सौदेशी नीज प्रिंट विनिर्माण एक काई है इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं नेक्स सेशन में भारत के अनुसंधान केंद्रे के बारे में डिसकस करेंगे आप अपना परतिकरिया जरूर दीजे आपके परतिकरियाओं का आमें बेस्बरी सिंतर जार रहता है जिन लोगों ने टेलिग्राम चैनल, टेलिग्राम कुईज ग्रूप फेस्बूप पेज, इंस्टाग्राम को जोईन नहीं किया वहाँ पर हम लोग इसके परतिक टॉपिक या आप किसी भी प्रस्ण पर अगर जो आपके डाउट है वहाँ पर बेस्ट तोर पर हम लोग डिसकस करके आपके डाउट को किलियर करेंगे या फेस्बूप पेज पेज पर भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं थैंक यू मिलते हैं नेक्स सेसन में